नमश्कार दोस्तों मैं अबदीप सिंग विर्क विर्क आयरशेर फारम यूटीब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूँ जैसे कि आप सब को मालू है कि हम आयरशेर ब्रीड के उपर काम कर रहे हैं और आयरशेर की गाएं अक्सरी आप हमारे चैनल पर देखते रहते हैं लेकिन आज हम जो आपको गायें दिखा रहे हैं ऐसी गायें पहले कभी भी किसी आदमी ने इडिय इन्डिया में हैं नहीं दिखाई होगी हमारे पास भी ये नंबर वन गायें घैसे पहली थी हमारी 43 लीटर की गायें ये कमके कम यह हमारी गाएं यह थार्ड लक्टेशन में हैं इस बार और तम से कम यह 25 लीटर के आसपास 45 से ऊपर दूर्द देने की हम इसकी उमीद रखते हैं नहीं तो 43, 44, 45 तो बहुत अराम से दूर्द यह देगी बिग गाएं हैं बहुत अच्छा इसका जो ऐसा ट्रक्चर है आप देख सकते हैं अधर साई देख सकते हैं इसका जो है जिसको हम अधर काफी बड़ा है बिग गया है बिलकुल और बोर्डी स्कोर आप देख सकते हैं यह बहुत ही अच्छा मिल्क प्रेड्यूस करेगी और आने बाले कम से कम यह अभी रियाडी फोर डिलिवरी है जैसे ही इसकी काविंग होगी तब हम आपको यह गाएं मिल्की पे दिखाएंगे और यह गाएं ओरिजिनल जो फ्रांस के सीमन आते थे जिसका हमारे पास पहले बुल था जो हमने सेल किया है सिकी में उन सीमनों की यह प्योर जो फॉर्ण से सीमन आते उनकी यह गाएं जैसे हमारे पस अधर गाएंगे लेकिन करेक्टर वाइज और बोडी वाइज लेंथ लंबाई वाइज यह गाएं बहुत ही बीग है और काफी अच्छी है क्या रिस्पॉंस रहता है इस गाएं का और यह गाएं नौट फॉर सेल है क्या रिस्पॉंस रहता है कैसा मिल्क यह देती है कितनी मिल्क प्रडेक्शन करेगी यह आपको लाइव इसकी है जो वीडियो मिल जाएगी और आने वाले कुछ दिनों में कम से कम 20 के दिनों में हमारे पास जो राइस ग्रास है वो चलने लगेगा और जितनी गाएं काविंग हो चुकी है फारम पे उनकी वीडियो भी आपको मिलेगी एक जलक मैं उनको आपको उन गाएं के उपर मरवा देता हूं जो ग मिलकिंग उस मिलक पर चल रही हैं यह गाय फार होने वाली हoration 15-20 दिन व्लुक dalla यह चल रही है यह गाएं भी मिलकिंग चल रही हाई गाया जैसे ही 15-20 से बीस दिन में गाएं अपनी पकड़ेंगी इनको को कि सूई को मशेम बिस दिन हो यां यह यहाइन इनको एक मन्त हो जाएगा उसी हिसाब से इन गायों की जो है मिल्किंग आपको आपको लाइब हमारे चैनल के उपर देखने को मिलेगी और कितना यह मिल्क प्रिड्यूस करती है इस बार हम चाहते हैं कि कुछ नया रिकार्ड आप सब के साथ बनाया जाएगा आयर शेयर को ल सीमन की requirement हो आप हमसे contact कर सकते हैं और सीमन बाहि कर सकते हैं यह बुल है बिल्बू सेपरेट पोर्शन में और अच्छे शायर का है और आगे जो इसकी बच्चियां है बहुत अच्छा मिल्क प्रड्यूस करेंगी अभी यह खीरा बच्डा है जैसे यह चार दांत में या दो हो जाएगा तो इसकी हाइट और ग्रोथ देखने लाइक होगी थैंक यू इस बुल के सीमन अभी जो है मार्किट में आ रहे हैं बहुत जल्द नए रिकार्ड के साथ आयर शेयर ब्रीड की लाइब मिल्किंग विरक आयर शेयर फार्म के यूट्यूब चैनल पर ठैंक्स प